नमस्कार and welcome to Dharmis Cake-n-Bake. आज की cake रेसिपी बहुत ही यूनिक है, यूनिक डिज़ाइन है, इसलिए मैं ये वीडियो आपके साथ डिटेल में Share करने वाली हूँ। और ये मेरी डिज़ाइन पर्सनली फेवरेट बन चुकी है। और आज हमारा जो फ्लेवर है cake का वो है chocolate मूस cake, और ये बनाना बहुत ही आसान है। chocolate मूस की बात की जाए तो मैं उसका प्रपोर्शन यहाँ, अगर आपके पास वन कप Whip Cream है तो वन थर्ड कप मैं यहाँ chocolate Ganache लेती हूँ। आप कौन सा प्रपोर्शन यूज़ करते हैं वो मुझे कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा। मैं ये प्रपोर्शन यूज़ करती हूँ ताकि हमारी जो क्रीम है वो ज़्यादा चॉकलेटी लगे, और chocolate मूस का मतलब ही होता है कि चॉकलेटी, इसलिए मैं यहाँ ज़्यादा chocolate Ganache यूज़ करती हूँ। अब मैं यहाँ बीच में भी chocolate Ganache स्प्रेड कर लूँगी। मैंने वन टेबल स्पून ऐड कर दिया था और उसमें मैं यहाँ chocolate चिप्स भी ऐड कर दूँगी ताकि थोड़ा क्रंच भी आ जाए और ये खाने में भी बहुत ही डिलीशियस लगे। इसलिए अभी हम यहाँ सेकेंड लेयर भी ऐड कर देंगे और अच्छे से पूरी cake की क्रम कोटिंग भी कर लेंगे। अब मैं यहाँ chocolate गार्निशेस के लिए 200 ग्राम्स मिल्क chocolate को अच्छे से चॉप कर लूँगी और मैंने डबल बॉयलर की मेथड से यहाँ मिल्क chocolate को मेल्ट भी कर लिया था। तो आप देख सकते हो कि मैंने यहाँ इस तरह से डिज़ाइन वाली शीट ले ली है। मुझे यहाँ डबल शीट फिफ्टी रुपीज़ में पड़ी है, ऐसी दूसरी भी शीट है। तो इस पे अब हम हमारी चॉकलेट्स बना लेंगे। इसको उल्टा करके अब हम इस पे चॉकलेट्स बना लेंगे। अब मैंने यहाँ गोल्डन डस्ट ले लिया है जिसको मैं रैंडमली पूरी शीट पर स्प्रेड कर दूंगी ताकि एक अच्छी सी chocolate पर इफेक्ट आ जाए। मैंने यहाँ मिल्क chocolate ली है, आप चाहो तो डार्क chocolate भी यूज़ कर सकते हो। तो मैंने यहाँ गोल्डन डस्ट को फैला लिया है। अब मैंने जो यहाँ मिल्क chocolate मेल्ट कर ली थी वो भी मैं यहाँ ऐड कर दूंगी। तो अब हम यहाँ chocolate को पूरे शीट पर अच्छे से स्प्रेड कर देंगे और चॉकलेट्स पूरे शीट पर अच्छे से स्प्रेड होनी चाहिए, उसकी सेम थिकनेस पूरे chocolate शीट पर रहनी चाहिए। अगर शीट के कॉर्नर्स पर chocolate पतली पतली लगती है तो जो कॉर्नर्स की डिज़ाइन हम बनाएंगे वो आसानी से नहीं निकलेगी और निकलते निकलते टूट जाएगी, क्योंकि इसमें डिज़ाइन भी है तो थोड़ी चॉकलेट्स डिज़ाइन में भी चली जाती है, इसलिए हमें पूरी chocolate की थिकनेस सेम रखनी पड़ेगी। आप देख सकते हो कि अभी ये chocolate सेमी ड्राई हो गई है। मैंने पंखे के नीचे ही रखा था, मैंने फ्रीज में नहीं रखा था। अब मैं यहाँ हम शेप्स उसके दे देंगे। तो आप देख सकते हो कि इस तरह से कुकी कटर से हमने शेप्स दे दिए थे। और ये कॉर्नर की प्लेस में मेरी यहाँ chocolate बहुत ही पतली लगी थी तो ये शेप अच्छे से निकल कर नहीं आ सका था, इसलिए मैं, मेरा भी फर्स्ट टाइम था, मैं भी फर्स्ट टाइम ट्राई कर ही रही थी, इसलिए आपको मैं बता रही हूँ कि आप ऐसी मिस्टेक्स रिपीट ना करें। अब मैंने यहाँ उसमें शेप्स भी दे दूँगी।
मैंने सोचा था कि मैं डायमंड शेप दूंगी, इसलिए मैंने यहाँ स्लांट कट किया, लेकिन देखा तो डायमंड्स बहुत ही बड़े-बड़े निकल रहे थे, इसलिए मैंने फिर स्क्वायर ही कट कर लिया। ये डिज़ाइन से मुझे थोड़े से ट्रायंगल्स भी मिल गए और आधे स्क्वायर्स भी मिल गए। इस तरह से दोनों शेप्स मेरे इतनी डिज़ाइन से रेडी हो गए। और अब हम इस शीट को 10 मिनट के लिए फ्रीज में सेट होने के लिए रखेंगे, तब तक हम हमारी cake का फाइनल फिनिशिंग भी कर लेंगे। तो मैं यहाँ सिंपल सेम मूस क्रीम के साथ इस cake का फाइनल फिनिशिंग भी कर लूँगी। मेरी मूस क्रीम बहुत ही अच्छी सी स्टेबल है अब तक और उससे मेरा फाइनल फिनिशिंग बहुत ही अच्छा होने वाला है। अब मैं यहाँ सबसे पहले पैलेट नाइफ से क्रीम अच्छे से लगा दूंगी और फिर यहाँ जो सॉफ्ट स्क्रेपर है उसे अच्छे से मैं फिनिशिंग कर लूँगी। तो अब मैंने यहाँ पाइपिंग बैग में गनाश फिल कर लिया है। तो इस तरह से मैं cake के साइड वॉल्स पर और cake के टॉप पर भी डिज़ाइन बना लूँगी। ये डिज़ाइन बनाना बहुत ही आसान है, रैंडमली हमें डिज़ाइन बनाना है, कोई स्पेसिफिक वे से नहीं जाना है। मैं इस तरह से हाथ ऊपर नीचे ऊपर नीचे करते हुए डिज़ाइन बना रही हूँ और ये बहुत ही आसान है। स्टार्टिंग एक दो बार मुझे थोड़ी तकलीफ़ हुई थी, लेकिन उसके बाद मेरा हाथ अच्छे से मूव होने लगा। और गनाश की डिटेल रेसिपी हमने हमारे चैनल में Share की हुई है, जिसकी लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ऐड कर ली है, तो आप उधर जाकर देख सकते हो। हमने उसमें दो तरीके के गनाश बनाने सिखाए हैं, एक तो फ्रॉस्टिंग के लिए कैसे बनाते हैं, दूसरे ड्रिप्स के लिए कैसे बनाना है। तो दोनों रेसिपी हमने Share की हुई है। अभी जो बीच में मैं थोड़ा यहाँ गनाश ऐड कर दूंगी और इस तरह से पैलेट नाइफ से थोड़ा सा स्प्रेड कर दूंगी ताकि एक डिज़ाइन जैसा बन जाए। तो आप देख सकते हो कि हमारी गनाश से ये डिज़ाइन बहुत ही अच्छी लग रही है और बनाने में भी बहुत ही आसान है। यहाँ हमारी चॉकलेट्स भी निकल कर आ गई है। आप देख सकते हो कि बहुत ही अच्छे से हमारी चॉकलेट्स निकल रही है और बहुत अच्छी लग रही है। तो आपको ये chocolate का हैक कैसा लगा वो हमें कमेंट्स करके ज़रूर बताएगा। तो ये chocolate आप 20 डेज तक एयर टाइट डब्बे में स्टोर कर सकते हो। मैंने यहाँ ओपन स्टार नोज़ल ले लिया है, जिसमें मैंने मूस क्रीम ऐड कर ली थी और मैं यहाँ सिंपल शेल बॉर्डर बना लूँगी ताकि हमारी cake का एक क्लीन लुक आ जाए। तो यहाँ साथ में रील की भी शूटिंग चल रही थी, तो यहाँ हमें दोनों काम साथ में करना पड़ रहा है। तो आप देख सकते हो हमारा cake बहुत ही अभी से प्यारा लग रहा है। अब हम यहाँ chocolate भी ऐड कर लेंगे। तो मैंने जो दूसरा बैच बनाया था उसमें अच्छे से सर्कल निकल के आया था, तो उसमें मैंने इस तरह से गोल्डन डस्ट ऐड कर कर फिर मैं यहाँ cake पर यूज़ करूँगी। तो आप ये मेथड भी यूज़ कर सकते हो, जो आपको ईजी लगता है वो आप मेथड चूज़ कर सकते हो। तो इस तरह से अब हम यहाँ सभी जो चॉकलेट्स हमने बनाई थी वो इस पर सेट कर देंगे। इस तरह से हमारी cake रेडी कर लेंगे।
तो आपको आज की ये chocolate cake की डिज़ाइन कैसी लगी वो हमें कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा और आपको ये कैस, cake कैसी लगी वो भी हमें कमेंट्स कीजिएगा। और आने वाले वीडियोस में मैं ऐसे ही अलग अलग cake डिज़ाइंस आपके साथ Share करने वाली हूँ, तो हमारी channel Dharmis cake and bake को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। तो फिर मिलेंगे ऐसी ही आसान सी केक रेसिपीज़ के साथ। तब तक के लिए cake बनाइए, सबको खिलाइए और एंजॉय कीजिए। Bye bye.